उपस्तित सभी आदर्णी माहनुभाव सबसे पहले तो मैं माता वैश्णो देवी परिशर में हुए दूखद हाथ से पर शोक व्यक्त करता हूँ जिन लोगों ने भगदर में अपनों को खोया हैं जो लोग गायल हुए हैं मेरी संवेदनाई उनके साथ है केंदर सरकार जम्मू कश्मीर प्रशासन उसके लगातार संपर्क में है मेरी लेप्टनिन गवर्नर मनो सिनाजी से भी बात हुई है राहत के काम का गायल के उप्चारों का पूरा ध्यान रखा जा रहा है भायो बहनों इस कारकम में हमारे साथ जुड़े केंदरिय मंत्री मंदर के मेरे सहयोगी गण अलग-अलग राज्यों के सभी आदर्निय मुख मंत्री गण राज्यों के क्रिशी मंत्री अन्य महानुभाव और देश के कौने-कौने से जुड़े मेरे करोडों, किसान, भाईयों और भेनों भारत में रह रहे हैं, भारत से बाहार रह रहे हैं प्रतेख भारतिय, भारत के प्रतेख सुपचिन तक और विश्व समधाय को वर्ष 2022 की हारदिक सुपकामना है साल की शुरुवात देश के करोडों अंदर दाताओं के साथ हो साल के प्रारम में ही मुझे देश के कौने-कौने में हमारे किसानों के दर्सन करने का सोभाग मिले या अपने आप में मिरे लिए बहुत बड़ी प्रेणा की पल है आज देश के करोडों किसान परिवारों को विशेश कर छोटे किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मान निजी की दसवी किस्त मिली है किसानों के बैंक खातों में बीस हजार करोड रुपे ट्रांसफर किये गए हैं आज हमारे किसान किसान उत्पात संग फार्मर्स प्रोड्यूस और नैशन्स इससे जुड़े किसानों को आर्थिक सायता भी बेजी गई है सैक्ड़ो एप्योस आज नई शुरुवात भी कर रहे हैं साथियों हमारे यहां कहते हैं आमुखा आयाती कल्यानम कार्यसिद्धिम ही संसति ही अर्थात सफल सुरुवात कार्यसिद्धि की संकल्पों की सिद्धि की पहले ही गोशना कर देती हैं एक राष्ट्र के रूप में हम 2021 में बीते साल को उसी रूप में देख सकते हैं कि दोजार इकीस कि सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी से मुकाबला करते विए कोटी कोटी भारतियों के सामूर्दित सामर्थ देश ने क्या करके दिखाया है इसके हम सब साक्षी हैं आज जब हम नव वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तब बीते साल के अपने प्रयासों से प्रणा लेकर हम नए संकल्पों की तरफ बढ़ना है इस साल हम अपनी आजाजी के प्रततर वर्ष पूरे करेंगे इस समय देश के संकल्पों की एक नई जीवनत यात्रा शुरू करने का है नए होसले से आगे बढ़ने का है दोहजार इकीस में हम भारतियों ने पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि जब हम ठान लेते हैं तो बड़े से बड़े लक्ष बड़ा सा बड़ा लक्ष छोटा हो जाता है कौन सोच सकता था कि इतने कम समय में भारत जैसे इतना बड़ा विशाल देश विवित्ताव भरा सा देश 145 करोड से अधिक लोगों को 145 करोड से अधिक वैक्सिन डोज दे पायेगा कौन सोच सकता था कि भारत एक दिन में डाई करोड वैक्सिन डोज का रेकॉर्ड बना सकता है कौन सोच सकता था कि भारत एक साल में दो करोड घरों को पाईप से पानी की स्विधा से जोड सकता है भारत इस करोणा काल में अनेकों महिनों से अपने असी करोड नागरिकों को मुप्त राशन सुनिस्चित कर रहा है और मुप्त राशन की सिर्फ इस योजना पर ही भारत दो लाग साथ हजार करोड रुपिये उससे भी ज़्यादा खर्च कर चुका है मुप्त अनाज की इस योजना का बहुत बड़ा लाप गाउं को गरीब को गाउं में रहले वाले हमारे किसान साथियों को मिला है खेत मद्दूरों को मिला है साथियों हमारे यहां ये भी कहा गया है संगे शक्ति युगे युगे यानि इस युग में संगर्ण से ही शक्ति होती है संगर्णित सक्ति यानि की सब का प्रयास संकल्प को सिद्धी तक ले जाने का मार्ग जब 130 करोड भारतिय मिलकर एक कदम आगे बढ़ाते हैं तो वो सिर्फ एक कदम भर नहीं होता 130 करोड कदम होते हैं हम भारतियों का स्वभाव रहा है कि कुछ न कुछ अच्छा करके हमें एक अलग सुकुन मिलता है लेकिन जब ये अच्छा करने वाले एकत्र होते हैं बिखरे हुए मोतियों की माला बनती है तो भारत माता दैजी प्यमान हो जाती है कितने ही लोग देश के लिए अपना जीवन खपा रहे हैं देश को बना रहे हैं ये काम पहले भी करते थे लेकिन उन्हें पहचान देने का काम अभी हुआ है हर भारतिय की शक्ति आज सामोहिक रुप में परिवर्तित होकर देश के विकास को नई गती और नई उर्जा दे रही हैं जैसे इन दिनों जब हम पद्म पुरसकानों से सम्मानित लोगों का नाम देखते हैं उनके चेहरे देखते हैं तो आनन से भर जाते हैं सबके प्रयास से ही आज भारत कोरोना जैसी इतनी बड़ी महामारी का मुकामला कर रहा है भाजी और भेनों कोरोना के इसकान में देश में हेल्थ सेक्टर को और मजबूत करने हेल्थ इंफ्रा को और बढ़ाने पर भी निरंतर काम किया गया है 2021 में देश में सेक्टों नए अउक्सिजन प्लांट बनाए गएं हजारों नए वेंटिलेटर जोड़े गएं 2021 में देश में अनेकों नए मेडिकल कॉलेज बने दर्जणों मेडिकल कॉलेजों पर काम शुड़ू हुआ है 2021 में देश में हजारों wellness center का भी निर्मान किया गया है आईश्मान भारत health infrastructure mission देश के जीले जीले ब्लॉक ब्लॉक तक अच्छे अस्पतालों अच्छी स्टेस्टिंग लैप का network ससकत करेगा digital इंडिया को नई ताकत देते हुए आईश्मान भारत digital health mission देश में स्वास्प सुभिधाओं को और थुलब और प्रभावी बनाएगा भाई और महनों आज बहुत से economic indicators उत्स समय से भी अच्छा कर रहे हैं जब कोरोना हमारे बीच नहीं था आज हमारी अर्थववस्ता की विकात दर आठ प्रतिससे भी जादा है भारत में record विदेशी निवेश आया है हमारी विदेशी मुद्रा मुद्रा भंडा रिकॉर्ड सर पर पहुंचा है जी एस्टी कलेक्शन ने भी पुराने रेकॉर्ड वस्त केर्द कर दिये हैं निर्यात और विशेट करक्रसी के मामले में भी हमने नए प्रतिमान सापित किये हैं साथियों आज हमारा देश अपनी विविजता और विशालता के अनुरूप ही हर शेत्र में विकास के भी विशाल किरतिमान बना रहा है 2020 में भारत ने करीब करीब सत्तर लाग करोड रुपय का लेंदेन सत्तर लाग करोड रुपय का लेंदेन UPI से किया है डिजिटल टांजेक्शन किया है आज भारत में पच्चास हजार से ज़्यादा स्टार्ट अप्स काम कर रहे हैं इन में से दस हजार से ज़्यादा स्टार्ट अप्स तो पिछले छे महिने में बने हैं दोहजार इकीस में भारत के नवजवानों ने कोरोना के इस कालखण में भी 42 यूनिकॉन बनाकर एक नया इतिहास रच दिया है मैं अपने किसान भाई बेहनों को बताना चाहता हूं कि एक एक यूनिकॉन यह करीब करीब साथ हजार करोड रुपे से भी अधिक मुल्ले का स्टार्ट अप है इतने कम समय में इतनी प्रगति आज भारत के नवजवान की सफलता की नई गाथा लिख रही है और साथियों आज जहां भारत एक और अपना स्टार्ट अप इको सिस्टिम मजबूत कर रहा है तो वहीं दूसरी और अपनी संस्कृति को भी उतनी ही गर्व से ससक्त कर रहा है काशी विश्वनाद दाम सुन्द्री करण परियोजना से लेकर केदारनाद दाम की विकास परियोजनाओं तक आदी संकराचारिय की समाधी के पुनन दिर्मार से लेकर मां अन्पुरुना की प्रतिमा समेच भारत से चोरी हुई शैक्णों मुर्तियों को वापत लाने तक का दर्जा मिलने तक भारत के पास इतना कुछ है देश के प्रती पूरी दुनिया का आकर्षन है और अब जब हम अपनी दरोहरों को मजबूत करने में लगे हैं तो निश्चित तोर पर टूरीजम भी बढ़ेगा और तिल्था तन भी बढ़ेगा साथियों भारत अपने युवाओं के लिए अपने देश की महिलाओं के लिए आज अभूत पूर्व कदम उठा रहा है 2020 में भारत ने अपने सैनी स्कुलों को बेटियों के लिए खोल दिया 2020 में भारत ने नेशनल डिफेंस एकडेमी के द्वारा भी महिलाओं के लिए खोल दिये 2021 में भारत ने बेटियों की शाजी की उम्र को 18 से बढ़ा कर 20 साल यानि बेटों के बराबर करने का भी प्रयाश शुरू कर दिया आज भारत में पहली बार पी-एम आवास योजना की वेज़े से करीब करीब दो करोण महिलाओं को घर पर उनका माली का ना हक भी मिला है हमारे किसान भाई बेन हमारे गाउं के साथ ही समझ सकते हैं कि कितना बड़ा काम हुआ है साथियों 2021 में हमने भारतिये खिलाडियों में एक नया आत्मविस्वाद भी देखा है भारत में खेलों के प्रति आकर्षन बना है एक नए युकी शुरुवात हुई है हमें से हर कोई खुश था जब भारत ने टोक्यो ओलिम्पिक में इतने मेडल जीते हमें हर कोई गर्व से भरा था जब हमारे दिव्यांग खिलाडियों ने प्रालिम्पिक में इतिहास रत दिया प्रालिम्पिक के इतिहास में भारत ने अब तक जितने मेडल जीते थे उससे जादा मेडल हमारे दिव्यांग खिलाडियों ने पिछले प्रालिम्पिक में जीत कर दिखाए है भारत आज अपने sports persons और sporting infrastructure पर जितना निवेश कर रहा है उतना पहले कभी नहीं किया गया कल ही मैं मेरश में एक sports university की सिलानयास करने भी जा रहा हूं साथियों सयुक्त रास्त सुरक्षा परिशत से लेकर स्थानिय निकायों तक में भारत ने अपनी नीतियों और निर्णों में अपना सामर्त सिद्ध किया है भारत ने 2016 में ये लक्ष रखा था कि वो साल 2030 तक अपनी installed electricity capacity का 40 प्रतिशत non-fossil energy source से पुरा करेगा भारत ने अपना ये लक्ष 2030 का जो लक्ष था वो नवंबर 2021 में ही प्राप्त कर लिया क्लाइमेट चेंज के खिलाप विच्वका नेत्रूत्व करते हुए भारत ने दोजार सत्तर तक नेट जीरो कार्बन एमिशन का भी लक्ष दुनिया के सामने रखा है आज भारत हाइड्रोजन मिशन पर काम कर रहा है इलेक्ट्रिक भीकल्स पर लीड ले रहा है देश में करोड़ों एलेडी बल्ब वित्रित करने से हर साल गरीबों के मध्यमबर के करीब करीब बीस हजार करोड़ रुपिये बीजली बिल्स में कम आये हैं देश भर के शहरों में स्थानी निकायों द्वारा स्ट्रीट लाइट्स को भी एलेडी से बदलने से का अभियान चलाया गया है और मेरे किसान भाई हमारे अनदाता उर्जा दाता बने इसके लिए भी भारत बहुत बड़ा अभियान चला रहा है प्रदान मंत्री कुसिम योजना के तहट किसान खेतों के किनारे मेड़ पर सोलार पैनर लगाकर और उर्जा पैदा कर सके इसके लिए भी उन्हें मदद दी जा रही है लाखों किसानों को सरकार द्वारा सोलर पंप दिये गए हैं इससे पैसे की भी वचत हो रही है और परियावरण की भी रक्षा हो रही है साथियो दोजार इकीस का वर्ष कोरोना के खिलाप देश की मजबूत लराई की वजह से याद रखा जाएगा तो इस दोरान भारत ने जो रिफॉर्म किये हैं उनकी भी चर्चा अवश्य होगी बिते साल भारत ने आदुनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्माण और रिफॉर्म की प्रक्रिया को और तेजगती से आगे बढ़ाया है सरकार का दखल कम हो हर भारतिय का सामर्थ निखरे और सब के प्रयास से राष्टिय लक्षों की प्राप्ति हो इसी प्रतिबद्दता से उसी को ससक्त किया जा रहा है व्यापार कारोबार को आसान बनाने के लिए बिते साल भी अनेक निर्णे लिए गए पी एम गती शिक्ती नेशनल मास्टर प्लान देश में इंफ्रास्रेक्टर निर्माण की गती को नई धार देने वाला है मेकिन इंडिया को नए आयाम देते हुए देश ने चीप निर्माण सेमी कंड़क्टर जैसे नए सेक्टर के लिए महत्वक आंक्षी योजनाय लागू की है बीते साल ही रक्षाक्षेत्र में आत्म निर्भरता के लिए देश को साथ रक्षा कंपनिया मिली हैं हमने पहली प्रोग्रेसीव ड्रोन पॉलिसी भी लागू की है अंतरिक्ष में देश के आकांग्छाओं को नई उडान देते हुए इंडियन स्पेस एसोसेशन का गठन किया गया है साथियों डिजिटल इंडिया अभियान भारत में हो रहे हैं विकास को गाउं गाउं तक ले जाने में बड़ी भूमी का निभा रहा है दोहजार इकीस में हजारों नए गाउं को आप्टिकल फाइबर केबल से जोड़ा जा गया है इसका बहुत लाब हमारे किसान साथियों उनके परिवारों उनके बच्चों को भी हुआ है दोहजार इकीस में ही यी रूपी जैसा नया डिजिटल पेमेंट ये पेमेंट समाधान भी शुरू किया गया है एक देश एक राशनकार भी देश भर में लागू हो चुका है आज देश के असंगडिक छेत्र के समीकों को इस रमकार दिये जा रहे हैं ताकि सरकारी योजनाओं का लाप उन तक आसानी से पहुँच पाए ये बाई और बहनों वर्त 2022 में हमें अपनी गती को और तेज करना है कोरोना की चुनोतियां है लेकिन कोरोना भारत की रप्तार नहीं रोक सकता बारत पुरी सावधाने रत्ते हुए पुरी सतर्त्र के साथ कोरोना से भी लड़ेगा और अपनी राष्ट्य हीतों को भी पुरा करेगा हमार यहां कहा गया है जही ही भीतिम भजबजशक्तिम विदेही राष्ट्रे तथा अनुरिक्तम कुरू कुरू सतदम धेयस्मर्णम सदेव पुर्तो निधेही चर्णम यानि डर, भाय, आशंकाओं को छोड़कर हमें शक्ति और सामर्थ को याद करना है देश प्रेम की भावना सर्वो पर ही रखनी है हमें अपने लक्षों को याद रखते हुए लगातार लक्ष की और कदम बढ़ताना है राष्ट्र प्रथम की भावना के साथ राष्ट्र के लिए निरंतर प्रयात आज हर भारतिय का मनोभाव बना रहा है और इसलिए ही आज हमारे प्रयासों में एक जूड़ता है हमारे संकल्पों में सिद्धी की अधीरता है आज हमारी नीतियों में निरंतरता है और निर्णव में दुरदर्शिता है। देश के अन्रदाता को समर्पित आज का ये कारकम इसी का एक उदारा है। पीएम किसान सम्मान निधी भारत के किसानों का बहुत बड़ा संबल बड़ी है। हर बार हर किस्त समय से हर साल हजारों करोर रुप्य का ट्रांसपर बिना किसी बिचोलिये के बिना किसी कमिशन के पहले कोई कलपना भी नहीं कर सकता था कि भारत में ऐसा भी हो सकता है। आज की राची को मिला दें तो किसान सम्मान निधी के तहर किसानों के खाते में एक लाग अस्ती हजार करोर रुप्य से ज़्यादा ट्रांसपर हो चुके हैं। आज उनके छोटे छोटे खर्चों के लिए ये किसान सम्मान निधी बहुत काम आ रही है। छोटे किसान इस राची में से अच्छी क्वालिटी के बीच खरीद रहे हैं। अच्छी खात और उपकरण का इस्तेमाल कर रहे हैं। साथियों देश के छोटे किसानों के बढ़ते हुए सामर्त को संगठित रूप देने में हमारे किसान उत्पात संगठनों एप्पियोज की बड़ी भूमी का है। जो छोटा किसान पहले अलग थलग रहता था उसके पास अब एप्पियोज के रूप में पांच बड़ी शक्तियां है। पहली शक्ति हैं बहतर बार्गेनिंग यानि इनिकी मौलभाव की शक्ति है। आप सब जानते हैं कि जब आप अकेले खेती करते हैं तो क्या होता है। आप बीज से लेकर खाद तक सब खरीते तो फुटकर में हैं लेकिन बेचते थोक में हैं। इससे लागत जादा बढ़ती हैं और मुनाफ़ा कम होता है। लेकिन एप यो के जरिये ये अब तस्विर बदल रही हैं। एप यो के माद्यम से अब खेती के लिए जरूरी चीजें किसान थोक में खरीते हैं और रिटे में बेचते हैं। एप यो से जो दूसरी शक्ति किसानों को मिली हैं वो हैं बड़े स्तर पर व्यापार की। एक एप यो के रूप में किसान संगड़िद होकर काम करते हैं लिहाजा उनके लिए संभावनाएं भी बड़ी होती हैं। तीसरी ताकत है इनोवेशन की एक साथ कई किसान मिलते हैं तो उनके अनुभव भी साथ में जूड़ते हैं। जानकारी बढ़ती हैं। नए नए इनोवेशन के लिए रास्ता घुलता है। एप यो में चौती शक्ती है रिस्क मैनेजमेंट की। एक साथ मिलकर आप चुनोत्यों का बहतर आकलन भी कर सकते हैं। उससे निपटने के रास्ते भी बना सकते हैं। और पांच भी शक्ती हैं बाजार के हिसाब से बदलने की क्षम था। बाजार और बाजार की डिमांड तो लगातार बदलती रहती है। लेकिन छोटे किसानों को या तो उसकी जानकारी नहीं मिलती या फिर वो बढ़लाव के लिए संसादन नहीं चुटाता पाता। कभी सारे लोग एक ही फसल वो देते हैं और बाद में पचाल चलता है कि उसकी डिमांड ही कम हो गई। लेकिन एपियो में आपने केवल बाजार के हिसाब से तैयार रहते हैं बलकि खुद बाजार में नए उत्पात के लिए डिमांड पैदा करने की ताकत भी रखते हैं। साथियों एपियोज की इसी शक्ती को समझते हुए आज हमारी सरकार ने उन्हें हर स्तरप्रपोस्षाइच कर रही है। इन एपियोज को पंद्रा लाख रुपे तक की मदद भी मिल रही है। इसी का नतीजा है कि आज देश में और गेनिक एपियो इसके क्लस्टर्स ओएल सीड के क्लस्टर्स, बैंबू क्लस्टर्स और हनी एपियोज जैसे क्लस्टर्स तेजी से बढ़ रहे हैं। हमारे किसान आज बंद्रिस्टिक बड़ प्रोड़क जैसी योजनाओं का लाब उठा रहे हैं। देश विदेश के बड़े बाजार उनके लिए खुल रहे हैं। साथियों हमारे देश में आज भी ऐसी कई चीजों का विदेशों से आयात होता है जिनकी जरूरत देश का किसान आसानी से पूरी कर सकता है। खाद दे तेल इसका बहुत बड़ा उदारन है। हम विदेशों से खाद दे खरीचते हैं। देश को बहुत पैसा दूसरे देशों को देना पड़ता है। ये पैसा देश के किसानों को मिले, इसलिए हमारी सरकार ने ग्यारा हजार करोड के बजट के साथ नेशनल पाम ओयल मिशन शुरू किया है। साथियों, बीते साल देश ने क्रिशिक शेत्र में एक के बाद एक अनेक एतियासिक मुकाम हासिल किये हैं। करोणा की चनोतियों के बाद भी आप सब ने अपनी महनत से देश में अन उत्पादन को रिकॉर्ड स्तर पर आप लोग ले जा करके दिखाया है। बीते साल देश का अनाज उत्पादन तीन सो मिलियन टन तक पहुँचा है। होटी कल्चर, फ्लोरी कल्चर, बागवानी, फल फुल की खेती में अब उत्पादन तीन सो तीस मिलियन टन से भी उपर पहुँच गया है। छे साथ वर्ष पहले की तुलना में देश में दूद उत्पादन भी लगभग 45 प्रतिशत बढ़ा है। यही नहीं अगर किसान रिकॉर्ड उत्पादन कर रहा है तो देश MSP पर रिकॉर्ड खरीद भी कर रहा है। सिंचाई में भी हम पर ड्रॉप मौर कॉप को बढ़ार दे रहे हैं। बीते बर्षों में प्रदान मंत्री क्रिसी सिंचाई योजना के जरिये करिब साथ लाग हैक्टर जमीन को माइक्रो इरिगेशन से टपक सिंचाई से जोड़ा गया है। प्राकूतिक आपदा में किसानों को जो नुक्सान होता था जो दिक्कत होती थी उसे कम करने का भी हमने प्रयास किया है। प्रदान मंत्री फसल बबा योजना से किसानों को मिलने वाला मुवावजा एक लाग करोड से भी उपर पहुँच गया है। फसलों के अवशेस हो पराली हो एती हर चीज से भी किसान को पैसा मिले इसके लिए प्रयास तेज किये है। कृशी अवशेसों से बायो फ्यूल बनाने के लिए देश भर में सैंक्रों नए उनिस लगाई जा रही है। साथ साल पहले जहां देश में हर साल चालीस करोड लीटर से भी कम इथे नोल का उत्पादन होता था। वह आज तीन सो चालीस करोड लीटर से भी अधिग हो चुका है। साथ यो आज देश भर में गोबर्धन योजना चल रही है। इसके माध्यम से गाउं में गोबर से बायो गेस बनाने के लिए प्रोशान दिया जा रहा है। बायो गेस का उप्योग बढ़े इसके लिए भी देश भर में प्लांट लगाये जा रहे हैं। इन प्लांट से हर साल लाखो टन उत्तम और्गनिक खाज भी निकलेगी जो किसानों को कम दाम पर उपलब दरहेगी। जब गोबर का भी पैसा मिलेगा तो ऐसे पसु भी बोज नहीं लगेंगे जो दूद नहीं देते या जिनोंने दूद देना बंद कर दिया है। सब देश काम आए। कोई बे सहरा ना रहे ये भी तो आत्म निर्भरताई है। साथियों पसुओं का घर पर ही इलाज हो। घर पर ही कृत्रिम घरभातान की व्यवस्ता हो। इसके लिए आज अभियान चलाया जा रहा है। पश्यों में फूट एंड माउट डिसीज, खुरपका, मुपका के नियंत्रन के लिए भी टीका करण मिशन चल रहा है। सरकार ने काम देनु आयोक का भी गठन किया है। डेरी सेक्टर के इंफ्रास्टेकर के लिए हजारों करोड रुपिय का विश्रेस फंड बनाया है। ये हमारी ही सरकार है जिसने लाखो पशूपालकों को किसान क्रेडिट कार की सुविधावी से भी जोड़ा है। साथियों धर्ती हमारी माता है। और हमने देखा है कि जहां धर्ती माता को बचाने का प्रयास नहीं हुआ वो जमिन बंजर हो गई। हमारी धर्ती को बंजर होने के बचाने का एक बड़ा तरीका है केमिकल मुक्त खेती। इसलिए बीते वर्ष में देश ने एक और दुरदर सी प्रयास शुरू किया है। यह प्रयास है नेच्रल फार्मिंग यानि प्राक्रतिक खेती और इसकी एक फिल्म अभी आपने देखी भी। और मैं तो चाहूँगा कि सोशल मीडिया में इस फिल्म को हर किसान तक पहुंचाईए। नेच्रल फार्मिंग से जुड़ा कितना कुछ हमने अपनी पुरानी पीडियों से चिखा है। ये सही समय है जब हम अपने इस पारमपारी ज्ञान को व्यवस्तित करें, आदुनिक तक्रिक से जोड़े। आज दुनिया में केमिकल फ्री अनाजों की भारी मांग है। और काफी उंचे दाम पर इसके खरिदार तयार है। इसमें लागत कम है और पादन भी बहतर रहता है। जिन से अधिक लाप सुनिश्चित होता है। केमिकल मुक्त होने से हमारी मिट्टी की सहत, उपजाव शक्ती और खाने वालों का स्वात भी उत्तम रहता है। मैं आज आप सभी से आगर करूँगा कि प्राकृति खेती को भी अपनी खेती से जोड़े, इस पर जोड़े। भाईयों और भेनों, नए साल का ये पहला दीन, नए संकल्पों का दीन है। ये संकल्प आज़ाजी के अमृत काल में देश को और समर्त और सक्षम बनाने वाले है। यहां से हमें इनोवेशन का कुछ नया करने का संकल्प लेना है। खेती में तो ये नयापन आज समय की मांग है। नई फसलों, नए तौर तरीकों को अपनाने से हमें हिचकिचाना नहीं है। साब सफाई का जो संकल्प है उसे भी हमें भूलना नहीं है। गाउं गाउं, खेत, खलियान, हर जगह स्वच्छता की अलग जलती रहे, ये हमें सुनिश्चित करना है। सबसे बड़ा संकल्प है आत्मनिरवर्ता का। लोकल के लिए वोकल होने का। हमें भारत में बनी चीजों को बैस्विक पहचान देनी है। इसके लिए जरूरी है कि भारत में पैदा होने वाले, भारत में बनने वाले, हर सामान, हर सर्विश को हम प्राथ्विक तादे। हमें याद रखना है कि हमारे आज के कारिय अगले पतीस वर्सों के हमारी विकास यात्रा के दिशात तै करेंगे। इसी आत्रा में हम सभी का पसीना होगा, प्रतेक देश्वासी की महनत होगी। मुझे पूरा विश्वास है कि हम सभी भारत को उसकी गवरोवसाली पहचान लोटाएंगे और देश को एक नई उंचाई देंगे। आज नए वर्ष के पहले दिन देश को करोड़ों किसानों के बैंक खातों में बीस हजार करोड़ पेर ट्रांसपर होना ऐसा ही एक प्रयास है। आप सभी को एक बार फिर दो हजार बाइस इस नव वर्ष की बहुत-बहुत मंगल कामणा हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद।